नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल। मैं शिवम कुमार आपका फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं एक कॉन्टैक्ट प्लस systemic insecticide और fungicide के बारे में, जो कि एक ही बोतल में हमें मिल जाता है, जिसको अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाने की समस्या नहीं आती है। साथियों, जब हम खेती करते हैं तो उसमें तरह तरह की समस्याएं आती हैं। इस बार बारिश सामान्य औसत से बहुत कम हुई है, जिसके कारण गन्ने में अपेक्षित बढ़वार प्राप्त नहीं हुई है और ऊपर से गन्ना स्ट्रेस में जाने के कारण उसमें तरह तरह की बीमारियां आई हैं। इसी में से एक बीमारी है जो इस बार गन्ने में दिखाई दी है, हमारे यहाँ पे तो पहली बार दिखाई दी है, जिसको black thrips नाम से जानते हैं। चींटी की तरह भी लग सकती है, महीन जो चींटियाँ होती हैं आपके लिए देखने में काली रंग की होती है। ये थ्रिप्स का म्यूटेटेड वर्जन है, जैसे कोरोना के अलग अलग वर्जन आए थे, ऐसे ही इसका थ्रिप्स का ये म्यूटेटेड वर्जन है। तो इसके लिए हम तरह तरह के कॉन्टैक्ट और systemic insecticide आते हैं, उन्हीं में से एक आज हम insecticide लेके आए हैं जो यूपीएल कंपनी का है, इलेक्ट्रॉन नाम से। और इसके लिए आप मोनोक्रोटोफास की भी स्प्रे कर सकते हैं, क्लोरोपायरीफास लगा सकते हैं, इमीडा लगा सकते हैं। इसका प्रभावी नियंत्रण है। और ये इलेक्ट्रॉन में टेक्निकल आ रहे हैं जिनकी हम बात कर लेते हैं, तो टेक्निकल में सबसे जो insecticide है वो 25 परसेंट थाइमोथॉक्सम एफ एस फार्मूलेशन में है। इसके अलावा अजॉक्सीस्ट्रोबिन है 2.5 परसेंट और थाइपोनेट मिथाइल है 11.25 परसेंट, जिससे ये pokka boing और लाल सड़न पर कुछ हद तक नियंत्रण देता है। इसके साथ में साथियों खाद में मिला के इसके लिए फसल में डाला जाता है और ये इस पे अच्छा नियंत्रण देता है। इसका उपयोग हमने अपने एक खेत में किया है, इसमें थ्रिप्स पे प्रभावी नियंत्रण दिया है इसने, इसीलिए हम इसका वीडियो बनाया है। इसको कैसे करके उपयोग करना है, कैसे करके उपयोग किया है, ये हम आगे वीडियो में दिखाएंगे। ये इसका फ़ोटो है, ये 400 एम एल की बोतल है और 200 ये प्लाटोस है इसके साथ में जड़ की ग्रोथ के लिए, इसकी भी इसमें सीवीड है अलग अलग हार्मोन है, जिससे जड़ की ग्रोथ अच्छी होती है। और इसके लिए सबसे पहले आपके लिए आप जितनी भी यूरिया लगा रहे हैं उसको इसमें मिला सकते हैं। इसको आराम से इसमें मिला लीजिए। और इसको मिलाने के लिए सही तरीका ये है कि मिला के थोड़ा थोड़ा चारों तरफ फैला के मिला लीजिए। और मिलाने के बाद इसको हाथ से चला लीजिए। हाथ से बढ़िया करके मिलाने के बाद इसमें ये बोतल को चाहे इसमें यूरिया डाल लीजिए वापस से, और चाहे इसके साथ कोई अगर और दवाई मिला रहे हैं तो वो मिला लीजिए। और इसको ऐसे करके बिल्कुल अच्छी तरीके से मिलाने के बाद ये बिल्कुल दवाई लाल हो जाती है। इसमें जो दूसरी दवाई थी प्लॉटस ग्रोथ के, जड़ की ग्रोथ के लिए, ये पहले आप किसी रेत में या किसी चीज़ में मिला लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि ये नीचे निकल जाती है। इसका बोने का फ़ायदा ये है कि स्प्रे बहुत ज़्यादा बड़े गन्ने में नहीं हो पाती है और इसके लिए हम इस मिट्टी के सहारे डाल देते हैं, जिससे बाद को ऊपर से पानी लगा देते हैं तो इसमें प्रभावी नियंत्रण हो जाता है। और ये थ्रिप black thrips इसका थ्रिप्स का म्यूटेटेड वर्जन है जो कि ज़्यादा टेम्परेचर होने की वजह से म्यूटेट हो गया है और बारिश भी इस बार औसत से कम हुई है यूपी वेस्ट में। और इस कारण से गन्ने में जो उपज और जो मिलनी चाहिए ये प्लाटस का रिजल्ट है, जड़ें बाहर दिखने लगी हैं, अच्छी ग्रोथ है जड़ों की। और इसके अलावा अगर आप ये नहीं डालना चाहते हैं या नहीं मिल पा रहा है या कॉस्ट ज़्यादा लग रही है तो आप इसके नियंत्रण के लिए मोनोक्रोटोफास, इमिडाक्लोप्रिड आदि दवाइयों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसके लगाने से फ़ायदा हमें ये है कि इसके साथ जो थाइमोथाक्सम होता है पच्चीस परसेंट एफ एस फार्मूलेशन में, इससे जो जंगली जानवर होता है जो गन्ने के लिए लौटते हैं शुगर, वो भी नियंत्रण हो जाते हैं, जो कि वाइट ग्रब को मार देता है। और सिस्टमेटिक होने के कारण pokka boing के लिए या फिर अलग से लाल सड़न के लिए दवाई डालने की आवश्यकता कम पड़ सकती है, इसलिए इसको उपयोग में लाने से ये फ़ायदा है इसका। और सिस्टमेटिक दवाई होने के कारण लंबा नियंत्रण देती है। साथियों, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय किसान, जय विज्ञान।